आज कल लक्षरी कार्ज लेना, कार में घुमना सबका शौक बन गया है। व्यक्ति के पास बड़े से बड़े ब्रेंड की कार हो तो उसका स्टेटस हाई माना चाता है। ब्रेंडेड कार्ज के वक्त में कुछ लोग ऐसे भी है जो हैंडमेड कार्ज चलाना पसंद करते हैं। सुनने में बड़ा अजीव लगता होगा कि हैंडमेड कार कैसे बना सकते हैं। अब तक आपने हैंडमेड ड्रेसे, डेकोरेटिव आर्टिकल्स जैसी चीज़े तो किया है तो इसे प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल ऐकिन को प्रेस कीजिए। वुड़न कार अलग-अलग मटीरियल और एक्विप्मेंट से बनी लक्शिरियस कार्ज आपने देखी होंगी। पर क्या आपने कभी वुड़न की बनाई लंबॉरगीनी कार देखी है। वुड़न लंबॉरगीनी कार का मॉड़िल बिलकुल रियल लंबॉरगीनी जैसा ही है। ये बाद जानने ज़रूरी है कि ये सिर्फ शोप इसकी कार नहीं है बलकि कार रियल में चलती भी है। इस कार की स्पीड है 368 किलो मीटर पर आवर जिससे आप आसानी से ट्रावल कर सकते हैं। कार का एकस्टीरियर और इंटीरियर मॉडल पूरा वुट से ही बनाया है। कार वुटन की होने के करण इसका वेट 1100 किलोग्राम है। लेगो कार लेगो का इस्तमाल गेम्स खेलने या अलग लेगो मॉडल्स बनाने के लिए होगा। लेकिन दुनिया में सबसे पहली और अनुखी लेगो कार भी बनाई गई है। लेगो कार को रुमानिया में बनाया है जिसका एकस्टीरियर मौडल और एंजिन भी लेगो जोड के क्रिएट किया है। पूरी कार बनाने में 5,000,000 लेगो पीसेस दिस्तमाल किये है। दिखने में ये कार जितनी इंट्र कर सकते हैं इस कार का बनाना शेफर अगब लेकिन इस कार कos बनाने में पूरे आच्छा लाग रुपय लगे थे कार्ड़ पर को यकीन कर सकते हैं सिंपल काड़ बूर्ड और से भी कार बनाई जाती है लेकस्स कंपनी ने इस cardboard car को बनाया था इस कार को बनाने के लिए best quality के 1700 cardboard sheets का इससी। बात पर यकीन करना मुश्किल है cardboard से real car कैसे बन सकती है पर ये खर पूरी cardboard से बनी है जिससे organic car का नाम मिलता है। sofa car वेस्ट आउट वेस्ट बनाने का बहुत उनीक आइडिया है अगर रास्ते में आप ऐसी अनुखी कार में ट्राविल करोगे तो सब की नजर आप पे ही होगी सोफा कार 80 किलो मीटर तक चल सकता है जिसमें दो लोग सफर कर सकते हैं तो ये थे सबसे अनुखे तरीके से बनाए गए हैंडमेट कार्स अगर आप ऐसी कोई इंट्रेस्टिंग आइडिया जानते हैं तो हमें जरूर बताएए और अगर आप सबको हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक, शेर और कमेंट जरूर करें और अगले वीडियो तक के लिए अलविता दोस्तों धन्यवाद